कि अधिक है फिर हम आगे बढ़ते हैं में कूलम फॉर्स पढ़ लिया है उस पर बहुत सारे कोईश्टन भी सॉल्फ कर लिया है और तुमने वही कोईश्टन फिर से इसी वरमा में पूछें सेम डाउट पूछे तुमने अब हम स्टाट करते हैं एलेक्ट फील्ड लेखो अब लेक्ट्रिक फील्ड एट पॉइंट इन स्पेस एलेक्ट्री फील्ड एट पॉइंट इन स्पेस केन बी फाउंड बाइप लेसिंग टेस्ट चार्ज ब्रेक्ट में लिखो टेस्ट चार्ज के ब्रेक्ट में लिखो वेरी स्मॉल पॉजिटिव चार्ज by placing the test charge at that point and finding net electrostatic force on it. Then electric field at that point is given by इसको हम E vector से दिखाते हैं, यह भी vector quantity है. F vector Y Q naught. Q naught क्या है अब है? Test charge, लिखने ना. जहाँ पर test charge लिखाता है, वहाँ भी Q naught लिखने हैं. By placing test charge Q naught. तो इस तरह से तुम electric field निकालते हैं. Electric field is nothing but force per unit charge. तुमने कोई charge रखा? उस पे जितना भी एलेक्ट्रेस्टेटिक force लग रहा है, उसको उसके charges से divide कर दो, तो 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 क्या मिल जाती है? Electric field. इसका unit क्या होगा बताओ जल्दी से. Unit क्या होगा? Newton पर जल्दी जल्दी जल्दो दिमेशनल फॉर्मिला. इसी दिमागी दिमाग में कर लेते हो? बताओ जलो. जल्दी खड़े के जल्दी सिम्रान, बताओ. दिमागी दिमाग में करके बताओ. M1, L1, I1, T1 और? T-1. चल्दी देखे डिखेंगे साही करा आए. I-1 और T? T-1 चलो ठीक है, जो भी देख लगे देना तुनरेन न्यूटन क्या होता अपना न्यूटन पर कूलं में Neuton क्या होता है किलो ग्राम मीटर पर सेकंड स्कुस्वैर और कूलं क्या होता है एंपेर सेकंड रहेड ui, T-3 आ रहा है तो कितना होगा है तुम्हारा M, L, T-3 और A-1 यह तुम्हारा डैमेशनल फ़र्मिला है ठीक है अब होती गया वह यह एलेक्ट्री फील्ड है तो देखो माल लेते हैं मेरे पास कोई बड़ा है बड़ा सा कैपिटल क्यू चार्ज है कोई चार्ज रखा हुआ है एलेक्ट्री आफ इस पॉंट्री फील्ड को, एक्सपिरियंस भी चार्ज ये कर सकता है ठीक है तो इसको के और करता है चार्ज और से की कारण गरता है तो आप पहले तो किसी पकल क्वेर पांट पर निकालते हो माल लो मैंने एंपे चार्ज रखा हूँ, मुझे इस पॉइंट पहना गर इस पॉइंट पर एक चार्ज़ रग दोंगा इस पॉइंट पर दूँगा उस पॉइंट पर चार्ज रग रहे हैं उस पर मैने इन प्यूम्द के बराबर हो जाएगा magnitude वाई मतलब number बरावर हो जाएंगे ठीक है यूनिट तो क्योंकि अलग-अलग है ना force का यूनिट न्यूटन है और electric field का यूनिट क्या है Newton पर coulomb वो Newton पर coulomb से ही तुमको पता चल रहा है एक coulomb charge पर जो force लग रहा है वो electric field के बरावर होता है यह बात समझे में आई गया ठीक है तो हमने ऐसा करा क्यों क्यों क्योंकि माल लो यहाँ पर बहुत सारे charge रखे हुए ना अब मुझे कोई एक charge रखे उस पर फोर्स निकालना है तो क्या करूंगा मैं अलग अलग जगे रखे फोर्स निकालो इससे बेटर क्या है कि मैं पहले ही हर जगे इस पेस में हर एक पॉर्स निकालने का हमारे पास तरीका क्या था कूलंग कर उससे भी हम जल्दी करना चाहते हैं यह चीजों को तो हम क्या करेंगे हर एक पॉर्स पर इलेक्ट्री प्धा चल गई अब तुमने इमहाँ पर क्यू नोट चार्ज रख दिया तो उस पर फोर् कि नोट इंटू इए वेक्टर तो यह फोर्स निकालने का काम बहुत आसान कर देगा अगर तुम्हें स्पेस में इलेक्ट्री फिल्ड बता है और बहां पर तुमने चार्ज रख दिया तो जतना चार्ज रखा है उस चार्ज को इलेक्ट्री फिल्ड से मल्टिप्लाई कर दो तुमको सीधा का सीधा फोर्स मिल जाएगा और यह तरीका कुछ नया लौ नहीं है यह सब कूलम फोर्स ही निकल के आता है देखो इलेक्ट्री फिल्ड ने क्या वह भी एफ वेक्टर वाई क्योंट यहां पर तुमने क्योंट टेस्ट चार्ज रख दिया है ना तो बता फोर्स रेडियली तो लगता है रेडियली आउटवर्टी तो लगता है र कूलम सोर्स आर केप और डिवाइड़ वाई क्योंट तो इलेक्ट्री फिल्ड कितनी आगी तुमारी के क्यू बाई आर स्कॉर आर केप यह दियान रखना यह फोर्मिला तो जब भी अब तुम्हे अब or क्योंट निकालना गया स्पेस में किसी फीन प्वे तो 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 तुम्हें अगर कैपिटल क्यू चार्ज के कारण एलेक्ट्री फिल्ड निकालनी आगे तो क्या करोगे सब के क्यू वाई आर स्कॉर है अभी तुमनें पढ़ा था के क्यू बाई आर स्कॉर्स होता अब पता चल गया के क्यू भाई रसक्वाइर क्या होता है एलेक्टरी फिल्ड होता है अब तुम्हें दिखी रहे हैं अब क्यू नॉट मुल्टिप्लाई कर दो कि तो क्या मिल जाएगा फोर्स आ जाएगा तो है सबकुस से में बस एक नया तरीका है पर यह नया तरीका बहुत इंपोर्टेंट है और इसने बहुत सारे नए डिमेंशन्स खोलती है फिजिक्स में वहम देखेंगे कैसे हुआ अभी यह समझ में आया क्या कुछ नहीं करा भाई बस जो फोर्स में यह वाली कॉंटिटी इसको इसको एक अलग नाम देंके लग दिया अब देखने से क्या होता है अब आधागत नाए जब इलेक्री फील्ड निकालते हो तो जिस चार्ज पर फोर्स निकाल रहे हो उसकी नहीं काल तो में लेक्री फील्ड यादखो अगर इस पॉइंट पर मुझे लेक्री फील न और उसके करण इस पर फोर्स लग रहा होगा, पर जिस पॉंट पे आप चार्ज रखते हो, उस पॉंट पर आप एलेक्री फिल्ड नहीं निकाल सकते हिए। क्योंकि सोचो अगर यहां पे चार्ज है और इसी पॉइंट पे टिपिल निकालनी तो या आईगी आं केतना हो जाएगा नौट डिफाइट जहां पे तुमने चार्ज रखा है उस पॉइंट पे उस चार्ज के करणट इलेक्र फील्ड नौट डिफाइट नहीं कर सकते हो तो तो कोई चार्ज खुद की एलेक्री फील्ड नहीं कर सकता क्योंकि जिस जगे पर यह बोच रखा होगा उस जगे पर उसकी खुद की एलेक्री फील्ड डिफाइंट ही नहीं होती बताओ यह पॉइंट के लिए रहें गया तो लेखो यह से जल्दी से करता है ना लिख से तो दुख रहा है तो वेरी स्मॉल पॉजिटिव चार्ज अरे बना डारेक्शन कुछ ने नेगेटिव लेके डिफाइंट कर दो फिर डारेक्शन हमेसा के लिए अपॉजिट हो जाते ठीक है तो इसमें क्या होगा जब तुम फोर्स निकाल रहे हो तो अपने अपपोसिट हो जाएगा तो सही तो आ रहा है इसलिए पॉजिटिव ले लिए नेगेटिव लेके डिफाइन कर सकते थे पर कोई एक तो लेना था ना पूरी दुनिया अलग अलग लेने लगेगी तो गड़बड हो जाएगी ना तो पॉजिटिव लेके काम चालू बढ़ जाएगा है ना इलेक्टरी फील्ड जिस चार्ज पर फोर्स निकाल रहे हो सचे के चार्ज पर डिपेंड ही नहीं कर रही इसका थे यह तो नियुक्त करते हैं अगर इसको तो बहुत ज्यादा लेलों को इसको इसको रिपल करने लगए इसको और नहीं कर जाती है तो इंटर्फियर करने लगता है तो एक्सपेरिमेंटल ली प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमें इसको बहुत इसमॉल बोलते हैं मना थेयरेटिकल कोई दिक्कत नहीं कितना भी लेलो तो ठीक है करें एक आभा गए को बताएं और अच्छा से इस्टडी करने के लिए समझेने के लिए हमने और गांसेट करा हम हीमन्ट्री देफिल्ट लाएं ता कि यह हमने च्पाइड करता ता उसको दिखा पाएं, उसको हमने दिखाने के उसको विजुलाइज करने की कोशिश करी तो उसके लिए, प्रणा अंगी इस तरह से हमेह भ halten करना है कि वह एलेक्ट्री फिल्ड का डारेक्शन भी बता पाए हर एक पॉइंट पर और इसके मेगनिट्उट का भी आइडिया दे पाएं ठीक है तो देखो एलेक्ट्री फिल्ड लाइन को हमने किस तरह से इसके इसके होता नहीं है लेक्रिपंध निन टो चकान लेक्रिकुक्यान को च्छिट लेक्रिकियने, न लेक्रिक्रिकव टॉटीन है लेक्रिकर only टॉटीन डॉर कोई सिट्रोगनальным लेक्रिकरिकें लिए लेक हैंचर हिंच्कंड where electric field is weak by convention number of electric field lines is directly proportional to magnitude of the charge creating it electric field lines originate from positive charge and terminates at negative charge or at infinity तो देखो जैसे यहां पर मालो चार्ज रखा हुआ है को यह ना से पिलस बन कूलम चार्ज है तो जब पॉजिटिव चार्ज होगा और तो दिखाएंगे क्योंकि हम जानते एलेक्रिक फील का डायइप्शन हर जगे क्या है रेडियल होगी तो पॉजिटिव चार्ज से निकल रही होगी होंगे और कहा तक जाई और तक जा रही होगी। है ना और तुम देख सकते हैं अगर यहां पर वन मीटर स्कॉयर का एरिया लूँगा चलो पहले तो और बना देते ना जैसे प्लस बन कूलम का ऐसा हो गया ना अब इसी जागे अगर मैं प्लस टू कूलम बनाओ है कि मेंग्णिटीड डबल हो गया ना तो हम दिखाने के लिए नंबर फी और ये क्या करेंगे डबल दिखाएंगे क्योंकि दएखने वाले को देखके पता चल जाए मोत ऑप इसका मेंग्णिटीड ज्यादा है ळाब ना तो तो अगर यहां पर मैं प्लस बन कुलम प्लस टू कुलम नहीं लिखता ना तब भी तो मैं पता चल जाता क्योंकि वह बहार निकल रही है यह देख के तुम्हें पता चल जाता पॉजिटिव है और तुम्हें चार्ज पता नहीं चलता कितना है पर इतना पता चल जाता कि अग U 유료 के चाहिँ पर बन मीत्र स्क्वार्य को श्रेंद टू की तो मुझे देख रहा है कितनी आरही है इसमें बौइन यह पर यहां अँदाण आ तो सें अरीय में हैं पर ज्यादा जयादा लाइने आरी अमद्लम यहां पर क्या होगी ए अ counterpart करेंट्री की जो श्ट्रेंथ में ज् लिखाए four Simmons उते तो इसलेक्रिक फीड में सोती है उसका फीजिकल एक्जिस्टेंस होता है तो में दिखती नहीं पर वह स्दोकर्ण नहीं सो तब चार्ज होता है कोई भी चार्ज होता है तो उसके कारण कि फिनिटी तक electric field create हो रही होती है हर एक charge के कारण वह बहाँ पर exist करती है चाहे तुम्हें दिखेंगे चाहे ना दिखेंगे उसको experience करने के लिए तुम्हें दूसरा charge रखना पड़ता है तब वह उस पर force experience करता है और तुम्हें पता चलता है यह बास समझ में आई गया electric field lines एक imaginary concept है बस उसको visualize करने के लिए ताकि हम उसे आसानी से study कर सकें यह बास समझ में आई ठीक है यह point भी समझ में आ गया और देखो electric field तुम्हें क्या नेकाला था एक charge के कारण point charge के करण kq by r square बहाँ पे जाके लिख भी ले ना यह mention कर लो electric field due to a point charge अब यह अपने लिखाता ने electric field kq by r square लिख लो electric field due to point charge अब ठीक है तो अब भाई kq by r square के एक्सप्रेशन से पता चल रहा होगा आर कम होगा तो electric field जादा होगी आर को जैसे जैसे बढ़ा होगी electric field कम होगी तो यह समझ में आ रहा है बैसे तो कि जैसे जैसे चार्ज जैसे दूर जाँगो तो electric field की strength कम होनी चाहिए और देखो electric field line से मुझे दिख भी रहा है सेम एरिये में अब कम लाइन आ रही है पहले ज़्यादा रही थे अब कम आ रही है यह समझ में आई कि वली बात ठीक है अब देखो अगर मालनों यहाँ पर मैं माइनस वन कूलम चार्ज रख दू तो electric field कैसे आएंगी infinity से आ रही होंगे और रेडियली आएंगे अभी भी पर अंदर जाएंगी तो इन दोनों फिगर को देखके तुम क्या बता दोगे एक तो तुम यह बता दो कि इन दोनों फिगर को देखके कि दोनों का magnitude तो सेम है क्योंकि number of electric field line सेम है पर इतना भी बता दो कि यह वाला positive और यह वाला तो बहुत सारी information दे देता में एक्टिफील लाइन को देखके यह के लिए रहे क्या बनाओ जल्दी से तीनों के सब एक दूसरे से infinite distance में है तो एक दूसरे के साथ इंटर्फिया नहीं कर रहे है पर अगर मैं दो चार्जेस को पास लेके आ जाओं तो क्या होगा देखते है अच्छे एक मोइंट ओलिख लो एक एलेक्ट्रिक फील्ड ओवेज दा प्रिंसीपल ओफ सुपर पोजीशन लाइक कूलंब्स पोर्स प्रिंसीपल ओफ सुपर पोजीशन का मितलब किया है पढ़ाता ना परने कूलंब्स में कि बाकी चार्जेस का प्रिजेंट होने से किसी भी दो चार्ज के फोर्स को कोई फर्क नी बढ़ता दो चार्जेस की बीच में जो फोर्स लग रहा होगा वो हमेशा ही उतना होगा यहीं बारे में कि अगर दो तीन चार्ज है तो हर एक चार्ज अपनी फिल्ड की रियेट कर रहा होगा तो इस पेस में जो नैट एलेक्रिक फीडाई डिव है वेक्टरियली एट कर दो थो ठीक है तो लेकले ना लेक्टरिक वीन से अधेट एड़ी वेक्टोरियली कि दो तूर्छ today पानलो एक अपने चार्ज़ रक्दिया प्लस क्यू है और एक चार्ज़ रक्दिया माइन्स क्यू पास पास अटिये थिक यह अब क्या होगा तो मुझे दोनों चार्जेस के कारण देखनी पड़ेगी जैसे इस चार्ज के कारण अगर अकेला प्रिंसिपल और सुपर पोजिशन क्या बोलता है अगर अकेला यह वाला चार्ज होता तो इस डारेक्शन में आती और क्योंकि यह इस से थोड़ा सा दूर है तो इसकी वीक यह एक साथ रख देते हैं तो वो जिस डारेक्शन ने जाता है वो डारेक्शन सा होता है इन नौनों का वेक्टर एडिशन से जो आता है तो जब हमने एक्सपरिमेंटल यह वाली चीज़ अब्जर्व करी तो हमने क्या बोल दिया इलेक्रिफील्ट सुपर पोजिशन को ओवे करती है और इलेक्रिफील्ट भी क्या है वेक्ट समझे हो हमारे पास चोईस नहीं है यह सारे एक्सपरिमेंटल लॉज है यह प्रिंसिपल और सुपर पोजिशन हम पढ़ते तो हमें वार वार ऐसा लगता है यह तो अब्विस सी यह समन निकल ली निकले है इस यह संज में अभी वह तो तीस्रा चार्ज कि उस चार्ज की पुक्षॉपैल्स थास्पील्स रहे विवे रही है यूँश पर नेट लेक्रिफील्ट कर जाएगी पर भीम लिए क Já उनल दो ऐसे वीट्वीफेश कर जाए इन हीज़ हुआ है य क्योंकि net electric field is tangent to the electric field lines तो आप में दो चार्जेस के कारण electric field line बनाना चाहरा हूँ तो देखो इसके बिल्कुल opposite तो ऐसी जा रही होगी यहां पर ऐसी निकल रही होगी और इसके अंदर जा रही होगी और इसकी कैसे infinity साके यहां पर आ रही होगी क्योंकि इसमें से निकलती है और इसके अंदर जाती है तो यह निकल तो रही थी infinity में जा रही थी पर बीच में negative चार्ब मिल गया तो उसके अंदर चली गई समझे में रहा है electric field positive से निकलती है और negative के अंदर जाती है पढ़ा था ना दो जगे टर्मिनेट कर सकती है अगर negative चार्ज मिल जाएगा तो उस पर टर्मिनेट कर जाएगी नहीं मिलेगा तो जैसे यहां पर नहीं मिला तो infinity पर टर्मिनेट कर गई तो अब यहां पर जो लाइन सा रही होगी नो वह कुछ इस तरीके से आ रही होंगी जब तुम वेक्टर एडिशन हर एक पॉइंट पर करोगा तो तुम्हें डारेक्शन मिल जाएंगे फिर वो कुछ इस तरह से आ रही होंगी पॉजिटिव से निकलके किस में टर्मिनेट कर रही होंगी नेगेटिव पर टर्मिनेट कर रही होंगी बना लो जल्दी से और ये किस से आया वेक्टर एडिशन से ना हर एक पॉंट पर वेक्टर एडिशन करो दोने के कारण तो तुम्हें डारेक्शन मिल जाएंगे और वो डारेक्शन कुछ इस तरह से आएंगे ठीक है चलो बना लेते हैं दो बदो कैसा रखना अबना लेते हैं वी क्या रखना है क्या रख दें आएंगे कज भी रख देंगे जलो पहले एक सेंपिल बाला बनाह लो उसके वाद आफन बहु सब करते हैं इस दोनों बॉसिटिटिव करदू तुम लोग बनाओ, इलेक्टरी फीड लाइन्स पहले इसके लिए बनाओ, यहां पर भी प्लस की उरुख दिया मैंने, और यहां पर भी प्लस की, तो बताओ इस स्पेस में इलेक्टरी फीड लाइन्स कैसी दिखेंगी, सोचो, पेपर इसलिए ही तो दिये हैं बखमान ने, मंपेबर, इस की ए ते चर्ट लाइन, तो यहां पर भाग रही है, कोई दिक्क्त नहीं हे, यहां पर भी अःट गए, के अब रहे होगी तो पैसे अनिकल तो रही होぎए यहांसे दो रही होगी इसमें कोई डाउट शहरूंट में दो सकत अब तो इने कर जाएंगी जो इन डोनों का पर नगला सनफिनिटि Miles ब्cession कर रही है यह, एक दूसरे को अगर नेगटिव होता तो अपने अंदर ले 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 दा पर यह दोनों अपने ऐसे बहार निकालना चारे हैं समझ रहे हो तो यह लाइन्स को इस तरह से हो जाएंगी है और यह यहां पर कैसा हो जाएगा यह बना रहे हो और यह इस ट्रेट आती है इनको के घ्रकमल कर रहे होगी इस तरह से आ तिके और सेंटर में तुम इस तरह से सकते हो क्योंकि तुम्हआं पता है इस क्व complet का डार्ये यह को यह चार्ज बोलेगा हैं हआपर यहाज पर तो तो तुम इस बस center वाले point पर नहीं दिखा सकते हैं समझ है हो उसके बाद बिलकुल तो मैं से इस्ट्रेट दिखा सकते हो पर उसको है नहीं दिखा रहे है क्योंकि हम बोलते हैं तो हम इसको एसे टोटीकली तिखा दे रहे थे रहे हैं भूत सारी जारी है तो इस इस पॉइंट पे नीचे औरीजिनेट वहां से हो रही है विल्कु एसे टर्म करती जा रही है ठीक है चला तुम मताओ मेरे काज़ तुम जो भी हो ले तो खुद बना लोग यह कि नहीं बनेगा बताओ क्या बनाना जा रहे है हम दो किरना इसमец मे बता दो क्या बना है कि वेजह माणीट रुद टेम हैं इसशोफ टें कैसे वह ने कि अवग ऑग्यों करना थी और तीन के करन गतीजी करो तो यह इसलेंग इसमें निकलिके इस तरह इस तरह से क्या हो intact about और यह कुछ ऐसे जा रही होगे इस होसी जा रे होगी मतलब क्या कोई भी चार्ज खुद की फीड्ल एक्स्पिरी mori कि यह उन फिलस किसकी करेगा हाँ इसकी फिष्ट बिलकुल करेगा इसकी फिल्ड माइनस क्यू में Venezak im a क्यू निकल तो तो तुम ये बोल सकते न फिर माइनस कु गी निकल तो चो फील्ड है क्योंकि अगर इवाला चार्ज नहीं होता तो इस बाली की स्ट्रेंद बहुत जाता हो जाती अंदर की तरफ इस चार्ज के करण इस डारेक्शन में स्ट्रेंद कम हो गई उसकी तो बिल्कुल होगी यहां पर जो फील्ड वो इसके करण भी इसके करण भी है दोनों के कारण है ठीक है यह एक फील्ड लाइन तो बस नेट एक फील्ड का डारेक्शन बगरा बता रहे हैं यह हमारा रिपर्जेंटेशन है पर एलेक्ट्री फील्ड दोनों चार्जेस के कारण महां पर है प्रिंसिपल अपर पॉजिशन अच्छा बता किसी पॉइंट पे इस तरह से हो सकती है नहीं हो सकती इलेक्ट्री फील्ड बनाव रहे हैं तो बताव इस तरह की पॉसिविल है या नहीं है रीजन के साथ है अब अनिरूद हाँ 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 बहाँ पर में एलेक्ट्री फील्ड का अच्छा टेंजन नहीं कर सकते क्या अच्छा दो अलग अलग डारिक्शन में जा रहे है एक टेंजन ऐसा चला जाएगा एक टेंजन ऐसा चला जाएगा हाँ यह भी सई रीजन है तो इलेक्री फील्ड क तो बता ही नहीं पा रहो उस पॉइंट पे ठीक है बिल्कु सही है बागे इसको और अच्छे तरीके से ऐसे बोल सकते हैं कि यहां पर क्या करो एक टेस्ट चार्ज रख दो यहां पर अब ही टेस्ट चार्ज क्या करता है जिस डारेक्शन में तुमारी एलेक्टरिक फील्ड ह पेर रख दो कहां जाएगा यहां जाएगा आशा तो नहीं हो सकता कि दोनों चले जार जाए किसी एक डारेक्शन में जाएगा और सिपस्पोसिवली नहीं संभब वागि इस तरीक होता है इलेक्टरिक फील्ड का निकालने का लिए क्या करते हैं तो तूम चार्ज को रख देते हैं मतला ऐसा सोच असलियत में इसा नहीं कर सकते कि तुमने चार्ज उठागे रख दिए फिर देख रहे उससे भागते हुए होते हो इसके कुछ तरीकए ठीक है पर तुम मारा सोच ऑगर तुमने चार्ज रख दिया चार्ज जा जा तो गलत बनाए जिसने भी बनाए ऐसा हो यह नहीं सकता है चलो इनफ अब आउट एलेक्टरी फील्ड लाइन कि चलो कोश्चन कर रहे हैं आप कि यह में लेक्टरी फील्ड बता रहा हूं है ठीक है क्या यह एक एलेक्टरी फील्ड कि यहां मैंने दो चार्ज रख दिये हैं अब इसका मतलब यह नहीं है मैंने लाइन ऐसी बनाए तो यहां पेलेक्टरी फील्ड नहीं है जब मैं ऐसी लाइन बना रहा हूं मतलब पूरे स्पेस में एलेक्टरी फील्ड है ठीक है फाइंड नेट फोर्स on both the charges with the direction find the magnitude and direction of force on both the charges the charge इसफेंड चार्ज पर किस नीजयेगा फोर्स अबी आपने पढ़ा तना कि F-Vector क्या होता है फोर्स निकालना किसी चार्ज पे एक्टरी फ्यारा डेक्टर होता है क्यू इंटू इवेक्टर है ना तो अगर क्यू को पॉजिटेव रख देंगे अगर Q positive है तो F vector और E vector का direction सेम हो जाएगा ना मतलब इस पर force कहां लगेगा electric field के direction में और magnitude कितना होगा उसका QE magnitude Q into E होता है और direction क्या होगा positive charge पे positive charge पे electric field के direction में force लगता है अब बतो Q को negative रख दें अगर तो देखो आ गया ना electric field के opposite होगे ना direction माइनस क्या बताता है अगर वेक्टर में माइनस मल्टिप्लाई करते तो उसका direction opposite हो जाता है ना तो negative charge पे जो force लगता है वो electric field के opposite direction में लगता है और magnitude अगन क्या होगा QE के लिए रख या मतलब positive charge रखोगे तो वह electric field के direction में भागेगा और negative charge electric field के opposite ठीक है यह याद रखना यह आसान सी चीज है दिमाग में रखना है बस यह चोटी-चोटी चीजों से फिर अभी अपना बंता जाएगा और फिर questions आएंगे find the force and trajectory of the charged particle find the net force and trajectory of the charged particle gravity भी है ना नीचे initially rest पर रखा हुआ है find the net force and trajectory of the charged particle क्योंकि circular motion, straight line, projectile, projectile, straight line, parabolic, elliptical, hyperbolic, straight line, parabolic, projectile projectile अचा किते लोग बल्रहें है भी पहला होगा है और second parabolic कि अधे नहीं projectile कि अचा करें तुम लोगा भी अचा प्रोजेक्टल होगा यह पैराबोलिक होगा और projectile एक होते हैं पहले तो पता नहीं तुम लोग यार भाई एक होता है ना पैराबोलिक पात होता है ना उसकी trajectory को पैराबोलिक बोलते हो projectile motion कैसा होता है पैराबोलिक होता है what is the trajectory of projectile motion parabolic खेर दो नहीं कहलते हैं ना कैसा होगा straight line क्यों अज़ अब ऐसे इसको छोड़ता हूँ तो ये projectile पे जाता है क्या नहीं जाता ना straight line पे जाता है ना जब भी किसी इभी चीज को rest पे छोड़ते हैं और उस पे constant force लगता है तो वो हमेशा straight line में जाती है तो हो क्या क्या एक mg force नीचे लग रहा है इस direction में कितना लगेगा तो net force जो इस पे लग रहा है वो कुछ इस direction में लग रहा है वो f net कितना होगा पाई तो कर दाता है ना q square उसका angle बगरा भी निकाली लो गए है तो particle क्या करेगा पाल्टीक्ल को थोड़ी ना पता है mg qe क्या है पाल्टीक्ल को तो पता है net force उसको देख रहा है नेट फोर्स इस direction में लग रहा है तो उसकी trajectory क्या होगी इस direction में जाएगा यह उसकी trajectory होगी पाल्टीक्ल की इस straight line में ऐसे move कर जाएगा आयागे समझ में देखो देखो मैं फिर से लिख बात है तो यह वाली बात मैंने काइनेमेटिक्स के टाइम पर तुम्हें बताई थी वैसे अगर किसी भी पाल्टीक्ल पे constant force लग रहा है तो सिर्फ दो तरह की trajectory is possible है सिर्फ दो तरह की constant force जब मैं बोल रहा हूँ तो constant in magnitude and direction दोनों की बात कर रहा हूँ ना तो जब भी किसी भी पाल्टीकल पे constant force लगता है सिर्फ दो तरह की trajectory is possible है एक straight line और दूसरी parabolic बताओ तुम लोग कौन बताएगा conditions कब straight line होगी और कब parabolic होगी सिर्फ दो ही possible है इसके लाब और कोई possibility है नहीं लेखो एक note करके लिखो इसे लिखे लो है ना when a particle is being acted upon by constant force when a particle is being acted upon by a constant force bracket में लेख लेना constant in both magnitude and direction वैसे constant force का मतलब यह होता है ना क्योंकि फोर्स एक वेक्टर है पर तुम लोग को क्या है भूल जाओगे वैने पाल्टिकिल इस बींग एक्टेट अपन भाई एक constant force only two trajectories are possible only two kinds of trajectories are possible पहली कॉन सी है straight line दूसरी parabolic या प्रोजेक्ट है लिख ले न भाई दोनों से हम होता है हाँ बता होई सौमनाथ तो भाई इनका कहना है अगर velocity vector is parallel to net force तो straight line होगा यह कियना चाहिए हमेशा अगर velocity force के direction में होगी net force के direction में तो क्या हमेशा straight line motion होगा हाँ बिलकुल होगा और otherwise उसके अलावब कुछ भी है ना अगर force और velocity में कोई भी एंगल बन गया यह मालोब velocity इस जारिक्शन में और net force इस जारिक्शन में लग रहा है तो कैसा होगा बात पैरावलिक straight line के लिए दो conditions है ना या तो यह हो जाए इधर V vector is parallel to F net और V vector is equal to 0 समन्हें है गया तो जब भी constant force लगेगा तो दो trajectories possible है इस straight line कब है या तो particle rest पे हो या फिर उसकी जो velocity है वो force के parallel हो तो इस straight line हो जाएगा इसके लबब कुछ भी होगा तो क्या हो जागा पैरा बोला ठीक अब हम आगे के questions करते हैं चलो मैं चार दरी की trajectory बना रहा हूँ ना वो दो-तीन questions दो मैं बताना कि किस केस में कौन सी trajectory होगी कि यह option है इस तरह से बी option है ऐसा सी option है ऐसा पैराबोलाई है सारे ना और पैराबोला से ना पैरा फॉल्वाइंग पैराबोला पैराबोलीग ट्रेजेक्ट्री इस पॉसिबिल और और हर है उपर की डिर्ख्शन में फेक दिया इसका जवाद फिर अगला लेंगे इसका अंसर किया होगा एवीची डी यह फिन ऑफ 10 इंद नो ग्राबी यह ना ढोला दैंदी ना दर न डिना ग्रावीटी जो कोई इपलय है नव दीजोग सँ हां हां तो कैसे निकाले भार हएं तो फोर्स देखो है न सबसे फेले-ई दूर्से भ Landu ने लियर्याथ मतल नेगिटिव यह मतला नेकिटिव तो फोर्स के डाइकशन भाएगा दूरर मैं तो बाइल फैसा है इसको एसा शिप्ट्र कर दो वैलो सिटी आने लगेगी तो इसका पात ऐसा हो जाएगा तो किसी से मैच कर रहा है नहीं कर रहा है ना आज तो जो आप जो तरेजिक री होगी बना दो चल्ए वाले आप्शन को चेंज कर देंगा आए तरह ठीक है और निया बना दो यह अप्शन ले लो नई उप्शन ना देते हैं इस अप्शन में आगे हैं इस अप्पो ठीक है चलो अगला लेक्ट इसका अंसर क्या है ये कि अपिश्र क्यों कि देख इसको बंग कम्पोनेट आजाएंगा क्लिके एक डिक्लिक्स में बी कोशile डिए और एगा और यह कि आएंगा वी साइं धीन थीटा थो हमें साझ रहेगा तो उपर कि तरफ तुम हमेंशे जाता रहेगा पर जो ओफूस जाये जफर गांप तो यह त्कलिक्षा क्या हो जाएगा और एक समयिसां गाए 15 कि ट्रजेक्ट्री यह जाएगा और वापिस आजएगा अ कि चल्ड देख अज़ी इस डाइक्शन में कर देता हूं है और यहां पर एक से अलफा परिटी कया होता है समय है हिलियम का नूग्लियर और इसको में वेलोसिट की दी इस टारिक्शन आएग है आ नकिंव क्योंकि जब इस डारिक्शन में तो फोर्स कितर लगेगा यहां पर तो इस डारिक्शन की वेलोस्यूटी को तो कुछ नहीं होगा बस इस डारिक्शन में वेलोस्यूटी बढ़ती जाएगी तो ट्रेजेक्ट्री कैसी आजाएगी तुमारी लिए वाले ना इस तरह से ऐसे चला जाएगा ऐसे जाता जाएगा आंसर सी ठीक है बहुत हो गए ना ऐसे ने काल लो गया तो तो पेंडूलम से रिलेटी उस करते ना कॉच्चन लिकों का फाइंड टाइम पिरेड टाइम पीरेड फिडर फ्रेन पिंडिलम बदा टाइम पीरेड थूद प्रेंडिलम का पग्र्लेंच यह लांग इसकी एले को थो पाय अंडरूट एल अपन जी प्लसर एज लिए अ इस्टीम भी तो डामिश नले के लो तो ग्रैबिटेशनल फीड होती है Newton per kilogram इलेक्टरी फीड होती है Newton per coulomb अब जी प्लस यह सही है कि देखो कैसे करेंगे हमको पता है वही time पिरिट क्या होता है टू पाइ रूट ल वाए जी एफेक्टिव तो हमें एफेक्टिव ग्राविटी निकालनी है आप एफेक्टिव ग्राविटी क्या होगी देखो इसके करण क्या फोर्स आएगा बताओ इस पर एक तो एमजी नीचे लगी रहा है और एक और एक्ट्रा क्या आजाएगा देखो अगर एलेक्ट्री फील उपर है उस पर चार्ज माइनस क्यू था तो जो फोर्स आएगा क्यू इचार्ज फोर्स नीचे की तरफ आएगा समझे भाए रहा है तो एफेक्टिव ग्राविटी क्या होगा इसी को तो बोलते हैं जो नीचे के डारेक्शन में होता है प्यू इव एकट और यहां तो बस रख दिया यहां पर उसमें रख दो यह अंसर आज आगा व क्योंकि है तो इसको यह तो यह फॉर्च है तो महरा यह फोस्ट म only constant है यह जी आया कैसे था जो एम जी था उसको एम से डिवाइट कर दिया देखो कोई डाउट है कि नहीं कि अगर यह पॉजिटिव क्यू होता तो क्या हो जाता है जी मैंस की भी है ठीक है अब बताओ टाइम पिरिट क्या होगा इस पर क्यों है और इलेक्टरी फीर्ड इस डेरीक्षन में कि ऐसे फाइंड तैम पिरिट कि हो, जहांता है कि अगर अंसर आइंग अग भी दोत्ज को निकालते पहले तो है acon है को तो एकaguadra कि लेक्टिशनमें एक एक इक फोर्जाड़ेगा होगो तो दोनेट वगया उस कासिए अब वो Lebanon धने फनेटिख हुआं च्छांगा डिए तो दोतं हमारा ओगा तो अई उस उस पहलो गया रूट आप M square G square plus Q square E square and F net को हम क्या बोलते M into G effective हम बोल देंगे एक तरह से कि effective gravity इस direction में और इसको direction भी निकाल देंगे अगर उसको कोई direction पूछेगा तो क्या बोलेंगे अगर इसकी equilibrium position भी पूछ सकते हैं तो इसका equilibrium क्या होगा theta equilibrium QE by mg देख लो ना इसको इहाँ पर shift करोगे QE by mg ठीट equilibrium भी निकाल सकते हैं इसका अगर इस direction में नेट फोर्स होता है उसी direction में तो आता है M G effective क्या हो जाएगा G effective root of G square plus Q square E square Y M square यह आगे तुमारा answer तो लिख दो बस time period आगे तुमारा आगे तुपाई root of L Y root of G square plus Q square E square Y M square यह तुमारा time period है तो अभी तर्ट time period मास पर डिपेंड नहीं करता था ना पर अगर अगर इलेक्री फीड में पेंडूलम को रखा है तो time period मास पर डिपेंड करने लगेगा जितना ज्यादा मास होगा time period भी उतना ज्यादा होगा कि क्या कर सकता हूं कि क्योंकि अभी तक जो बता है अपन नॉन इनलिर्शिल फ्रेम में जाते थे तो जो अगर यह फोर्ज मास के प्रोपोर्शनल होता था यहां पर जो इलेक्ट्र इस्टेटिक वो मास के प्रोपोर्शनल नहीं है वो चार्ज के प्रोपोर्शनल है तो मास कट नहीं रहा है अगर यह फोर्ज भी मालनो मास के प्रोपोर्शनल होता तो मास मास कट जाता पर नहीं यह चार्ज के प्रोपोरशनले तो मांस यहाँ पे रोल प्ले करेगा पहिंद पताक से पताती है तो ना सर्केल के लिए मोशन करता है तो उसका एक्सेलरेशन हो रहा होता है अंदर की तरफ है ना सेंटर के टूवर्ड उसको सेंटेटल acceleration बोलते हैं कितना होता है वो वी स्कॉयर वाइब आर या फिर ओमेगा स्कॉयर आर ठीक है और सेंट्रीपिटल फोर्स कितना हो जाता है या फिर मोमेगा स्कॉयर आर या फिर मोमेगा स्कॉयर आर जब अपन इस्ट्रिंग से बांद के किसी चीज को फेकते थे तो किसी बी स्पीट देते यह पार्टिकल को इस तरी के सजाता था सर्किलो मोशन में अगर उसको 90 टीगी तक पहुंचाना है यह नाम देते थे ए बी तक पहुंचाना है तो मिनिमुम स्पीट के नहीं होनी चाहिए रूट फ्रीजी जील तूजील रूट टूजील मैं एल इसकी लेंद हो गई और अगर एसे सी तक पहुंचाना है मतला कम्प्लीट सर्किलर मोशन कर वाना है तो क्या हो जाती थी अगर इस पीट को रूट değptile करता है इंजन किस पॉइंट this is maximum होती है किस record मिनिमम है इस पॉइंट पर सकते हैं है यहनोट तो इस बक्त工 tree के लिए this Version कि यहां पर दो तो तो टेंशन की वेल्यू कितनी हो जाएगी एम जी के इसे इसे वह दिख रहा है कि पार्टिकल जैसे जैसे ऊपर जाएगा वी काम होता जाएगा तो यहां पर क्योंकि सेंट्रीपीटल फोर्ज जो टेंशन है वह कोई वर्क नहीं कर रहा है तो मेकैनिकल एनरजी चंजर्फ रहती है कि बी कम उगा तो उसके साफसे कम होनी चाहिए इस वाली को बढ़ेगा वर्टर तो कॉस्ता कम होता है यह उन्यूम करवा अगर करवाना है तो circular motion के break तब होता है circular motion जब select हो जाती string, select मतलब tension zero होना, तो tension zero होने के सबसे जादा chances यहाँ पर होते हैं, अगर इस point पे तुमने tension zero नहीं होने दी, फिर कहीं भी zero नहीं हो सकती, समझे आ रहा है, तो circular motion बचाना है अगर तो इस point पे ध्यान देना होता है, जिसको हम highest point बोलते है इतना के लिए रहे concept, लिखना है तो लिख लो फिर में है, लिखना है तो जल्दी लिख लो फिर में है, अपन कोशिन करेंगे, ठेक कोशिन लेको भी, spring है, land L, mass M, charge Q, इलेक्टरी फिर दिशारेक्शन में है, find the minimum value of V to complete the circular motion, हाँ कोई बता रहे answer, कौन बता रहा था, तुम, उसमें Q, E, M, L, अगरा है न, G, V, सब इस बार, सब लेकिया है, बताओ किया आंसर है, G square L, G square L, ठीक है, 5 बगर कुछ भी नहीं है, 5, 5, 5 तो आना चाहिए, यार, तो गलत कर गए, L square बोले, यहाँ पर, हाँ पर, अरे याद, क्या G square plus Q square E square Y M, यही बोल रहे हो, जो तुम बोल रहे हो, गलत है, फिर तुम नहीं से डिवाइड नहीं कर रहा होगा, यह बोल रहे हो, ऐसा बोलना चाहरे हो, तुम यहीं बोले थे, तुम क्या बोले बता, तुम तो बैठ जाओ, अदिश बैठ जाते, हाँ, यह किते लोग होगा रहे है, यह तो गलत है, पहले तो यह क्या सोचने पर आ रहा है, यह कैसे लिखा है, यह सीधा सा तुमने देख दिया, रूट फाइब जी एफेक्टिव, इंटु एल, जी एफेक्टिव क्या हो जाएगा, दिखे रहा है ना, जी एफेक्टिव तो, एम जी नीचे अभी तो अपने निकाला, और क्यू इफेक्टिव निकाला, वो आया, रूट फाइब फाइफेक्टिव एल लोनी जाहिए, तो इस हिसाब चे तो यह सही है ना, पिर गलत क्या है इसमें, यह तो बहने नकाई यह तो तुमने सिर्फ 10 परसेंट सोचा है, इस सरुआ मिजा इसमें क्या है इस तरीके में प्र énerा अदू है इसके बाद है इसके और लगाए मैं थे क्या लगा थे माइनस रूटि नदर के बार थे माइनस आ प्रूटि 270 ंदर माइनस 20 यह हाओ यह हाओ while divided by is a e square q square e square plus m square q square u square plus m square m के सां g होगा फिर dimension को आइड करीमित घ्रोग हो अभी ए ना ठीकए पता नहीं हो सकता है שाहिद मैं मुझे पता है वह नहीं है तो यह कुछ और आ रहा है अच्छा इस बाले में गलत क्या था इसको ऐसे लिग देने में गलत क्या है अगर मैं बोलू कि यहां पर स्पीड मैं रूट फाइव जी एफेक्टिव एल दे दूँ तो यह सुनने में सही तो लग रहा है कि तुम्हारे ऐसा जा रहा है सर्कुल मोशन यहां पर रूट फाइव जी एफेक्टिव यह निकाल रखाए पर ने तो जी एफेक्टिव यह ना जी एफेक्टिव कितना है दबारा रूट आफ जी स्क्वाइर प्लस पूच्छ ना था था फिर यह सांसर सही होगा इसके ना आया के समझ में नहीं आया कोई जब में समझाता है देखो यह सर्कुलर मोशन मतलब ऐसा कराना है ना ठीक है अब बात यह है कि तुम्हारा जो जी एफेक्टिव आ रहा है वो कुछ इस डारेक्शन में आ रहा है जी एफेक्टिव एफेक्टिव ग्रैविटी इस डारेक्शन में तो यहां पर जो तुम्हारा Tension minimum और maximum कहा होगी यह बताओ सबसे पहले तो वो point पहचालो Tension यहाँ पर minimum नहीं है और tension यहाँ पर maximum नहीं है इस point पर tension maximum होगी और इस point पर tension क्या होगी तुमारी यह पहचालना जनूरी है सबसे पहले तो यह lowest point नहीं है और यह highest point नहीं है यह तुम्हारा lowest point है और यह तुम्हारा highest point है समझ में आ रहा है क्या? अगर इस point पे तुम circular motion से बचा लो तो जरूर है नहीं आगे भी बचेगा इस point से बचाना है तुम्हें circular motion से तो यहाँ पर यह तुम्हारा highest point के लाएगा और यह तुम्हारा लोइस्ट पॉइंट लाएगा तो तुम्हें जो अगर इसको तुम्हें चाहिए तुम्हें यह एंशॉर करना है यह समझ में आ रही है क्योंकि ग्राविटी से डिपेंड करता है कि नेट ग्राविटी किस डारिक्षन में तो अगर तुम्हें एंशुर करना है कि यह circular motion complete करें तो इस point पे speed कितनी होनी चाहिए तुमारी B minimum इस point पे होना चाहिए root 5G effective into L आएगे समझ में अगर इस point पे तुमने इतनी speed दी तो वह यहां तक पहुँच जाएगा और यहां पे पहुच गया फिर तो circular motion होता रहेगा ठेक है और अगर अगर इस point पे root 5G effective L है तो इस point पे कितनी होगी वो निकालना कोई बड़ी चीज है नि क्योंकि हमसे तो question में V पूचा गया है इसको कि में V minimum नहीं इसको कुछ U बोल देते है हमसे तो question में V पूचा गया V की minimum value यू नहीं पूचा गया न तो क्या करेंगे इन दोनों point के बीच में कह लगा दो conservation of energy अब अगली गलती बहां कर सकते हो यहां पे इस line पे potential energy same नहीं है समझे में आ रहा है इस line पे potential energy same होगी क्योंकि potential energy net gravity के perpendicular direction में सेम होती है तो जो तुम height लोगे न MGH जब लिख रहे होगे तो वो height कौनसा direction में होगी gravity के direction में आ रहा है समझ में तो बता हो अब यही मान के निकाला रहा फिर इस कांसर सही होगा ठीक है निकालो अब जल्दी से भी निकालो यहां पर यह important point है यह जो समझ गया तो होगे बस question यह समझ लिए तो पता तो यह थीटा तो तुम निकाली रहोगे यह थीटा कोई बड़ी चीज नहीं है कितना है 10 थीटा यह equilibrium वाली position वाला 10 थीटा है तुमारा QEY MGH ठीक है 10 थीटा तुमारा QEY MGH है तो तो मैं पदा करना है यह है कितनी है न क्योंकि यह से reference line पर दो रेफर्य है इस reference line पर मैं बोल रहा हूं Potential energy Zero है और इस reference line पर मुझे निकालनी है और इस पोनिःगा निकालनी के लिए मुझे क्या चाहिए होगा height और height मेरी क्या होगी यह मेरी height होगी समझे में रहा है यह lowest point है तुमारा यह तो किसी height पे हो गया यह h height पे है h height तो में निकालनी है तो यहाँ पर potential energy कितनी हो जाएगी mg g नहीं g effective into h अब यह h निकालना तो यार बच्चों वाली trigonometry है कैसे निकालेंगे यह तुमारा theta है और इस direction में g effective है यह direction g effective perpendicular है तो यह l हो गया तो यह कितना हो गया तुमारा l cos theta और यह पूरी length कितनी है l तो h भी आ गया तुमारे पास लो अब तो सब हो गया question में h निकाल के आ गया कितना l into 1 minus cos theta और 10 theta बता है तो cos theta निकाली जाएगा कितना हो गया बता हो कॉस theta कितना हो जाएगा इससे perpendicular by base ना तो mg by root of q square e square plus m square g square तो इस काहन सब कुछ इसी तरह का आ रहा था है अब लगा देते conservation of energy इन दौनों point पे इस point को बोल देते कुछ p और इस point को बोल देते कुछ L बोल दिया ने इसको तो L और P पे है तो total mechanical energy at P is equal to total mechanical energy at L भाई L पे potential energy कितनी है 0 L पे तो potential energy 0 है ना उसको मैंने 0 मानी है L पे kinetic energy कितनी है half M U square और यहां पे कितनी है U P plus kinetic energy half M V square देखो अब तुम्हें सब पता है मझे लिखने की जरूद नहीं है मेरे खाल से कर लोगे U तुमको पता ही है U P भी तुमको पता है निकल जाएगा यह ना यह तुम्हारा 0 है और बाकि इतना सब drama नहीं करना तो अगर तुम force में अच्छे हो Newton's law लगाना अच्छे से आता है तो इससे solve कर सकते है सीथा सीथा प्र भाश पर भी तुम्हें यह धो रेलाइस करना ही पढ़ेगा यह तो तुम्हें रेलाइस करना बढ़ेगा तो स्फफ इस पॉंड पे mentee को ते को 10 कर देना याद करो टो अग्रइवेशन करता है यहां पे क्योई और इनके जो कंपोनेंट में वही तुम्हें क्या प्रोवाइट करें सेंट्री पीटल फॉर्स तो इससे भी सॉल हो जाएगा कि आज भी आएगा बुस्टारिक्शन हाँ जो भी है एम जी कॉस्ट थीटा प्लस क्यूई साइन थीटा हां हर जगे उससे नहीं एम जी कॉस्ट थीटा प्लस क्यूई क्यूई साइन थीटा और टैंशन ऑडियरेक्शन भी देखने पड़ेंगा कितर हर जाग अलग अलग हो आधा रिक्शन तुम्हें टैंशन को जीरो करना है साइन थीटा कॉस्टिटा मेक्सिव कर के क्या कर रहे ह तो वी मिनिममम चाहिए नहीं तो हहां पर होगा इस पोई पर सब्सक्राइब मीनिमम होता है इस पॉइंट पर सही बहुत है कि तो इसके लिए कोजो थे अशन फ्रीम धिराnd मैंने वेल्यों चाहिए न तो मैक्सिम निगा यह नहीं माइनस कैसे आड़ी है नहीं आड़े इस पॉंट पर टेंशन तो जीडो है आर एम जी का कंपोनेंट इदार एगा क्यूए का कंपोनेंट भी इदार आएगा इसको तुमें के रोंगे एंज फ्कॉरे ल से तो बी मिनिमम्म चाहिए तो कॉस दिटा साइं डिटा मिनिमम मैक्सिमुम क्या सकते हैं, यह बोलना चारहे हो मैं यह भी उसकर सकते है, ठीक है, मैक्सिमुम मिनिमुम क्या सकते है थ्रीक है फोड़ा भूपन देखें, करना वो तो करेंगे चलो आगे बढ़ते ना, इसमें किको पूछ पूच नाया? संन ने आ गया समझ में पक्का घर पे जाके खुट से सॉल करने एक बार इसमें तीन चार कंसेट थे चलो कुछ और कॉश्चन्स करते हैं स्प्रिंग पर इस प्रिंग पर बात नहीं करी बहुत देर से अभी तक रोटेशन दो आई ही नहीं बागी सब चल रहे है तो उससे पहले का मासम ले लो चार्ज क्यू ले लो कर दो कि स्प्रेंग ऐसी का सिस्कुन के यह इिच्रल ललेंट आ हे वी नेच्छिरल लेंट में अ उनके जाए और क्या चाहिए लेक्ट्री फिलेवे सभाट वर ई एकल टाष्ट करिएं फ्राइंटूड maximum extension maximum extension in the spring and maximum compression in the spring निकाल होई और इसमें एलेक्ट्रीफिल का ज्यादा कुछ है नहीं इस प्रिंगे कंसेप्ट है कितना होगा ताइम पिरेट टूपाई रूट एम भाए करते लो के फिलसी माइनसी करते रो तुम सब करते रो लिखा हुआ है बहां पर जाके पढ़ना और आरम से रवाइस करो अच्छे अच्छे प्रूफ करा हुआ है टाइम पिरिट ऑफ एसेचेम इस इंडिपेंडेंट ऑफ एनी कांड ऑफ कॉंसें फोर्स कोई फ़क नहीं पड़ता कोई बी इस तो आ रहा है बस एक कॉंसेंट फोर्स आ गया इसको मैं एसे जो जब आमने यह इस प्रिंग वाला पढ़ाता ना तब बहुत अच्छे से प ऑंसें पर एक्वीरान पोजिशन हो जाएगि हां पर एक प्लिवीरान पोजिशन आएगी कितनी रोटильव लगतलेंगेंड ऑब ऑफ नोर्स के होता था तो उसौं एक्क्विवलिवियूं यह भी पढ़ा हुआ है हैं मने सबकुछ तो maximum extension कितना होगा 2QEY मतलब equilibrium पर आएगी तब net 4 0 हो जाएगा पर उसने velocity gain कर ली होगी इस वक्त maximum velocity होगी तो इतना ही और आगे जाएगा वो X equilibrium distance ही और आगे जाएगा तो यह तुम्हारा maximum extension होगा और यहाँ पर फिर से velocity 0 हो जाएगी तो इस समय वो natural length के about SHM नहीं करेगा SHM equilibrium position के about होगा इस तरीके से ठीक है रिवाइस के लेने एक बार जाके और maximum compression कितना है जीरो compress तो होई नहीं रही इस्प्रेंग और सिलेशन तो एक एक सिक्किलिवर्यम के बाउट हो रहे है कि देखो कोई डाउट है को ठीक है एकात question और कर लेते हैं फिर आज के लिए ड़न कि चलो आसान सो question है ना फाइंड टाइम पिरेट एक सिक्किलिवर्यम एक्समेक्स एक्समेक्स पतलब maximum extension amplitude यह नेच्वरल लेंद पेना इनीशली नेच्वरल लेंद पे ठीक है यह तुमारी नेच्वरल लेंद भी और रेस्ट पे यह एक्किलिवर्यम पोजीशन आएगी फिर यह maximum extension होगा तो बता वहीं शुबं क्या होगा टाइम पिरेट क्या है तूपाई अभी डिपेंड नहीं करेंग एलेक्टिक फीड पे क्यों कॉंस्टेंट फोर्स है ना किसी भी तरह का कॉंस्टेंट फोर्स हो गया गया नीचे दो कॉंस्टेंट फोर्स लग रहे हैं एमजी और क्यूई प्लस क्यूई तो एक्किलिब्र माइका तुमारा एमजी प्लस क्यूई बाइं के एंप्रीटूट विसके ब्राबर होता है और एक्समेक्स नाथिंग वाट ट्वाइस तो इसमें एलेक्ट्रिक वीडियों कुछ नहीं है एक्चलिए इस्प्रिंग कंसेप्ट सारे झाल